हेलो फ्रेंड्स, सत्यमेव जयते। जैसा कि हमने पिछले क्लास में साइंस को कुछ क्वेश्चन देखे थे, आज भी हम साइंस का कुछ ऐसे ऐसे क्वेश्चंस देखेंगे जहां से हर बार एग्जाम्स में क्वेश्चन आते हैं। तो आइए समझते हैं वो कौन-कौन से क्वेश्चंस हैं। आइए देखते हैं। तो सबसे पहला टॉपिक अपना है हीट। हीट कहने का मतलब ऊष्मा होता है। हीट कहने का मतलब क्या हुआ? ऊष्मा। तो क्या होता है, यह एक प्रकार की ऊर्जा होती है। हीट क्या है? तो हीट एक प्रकार की ऊर्जा होती है जो एक वस्तु से दूसरी वस्तु में केवल तापांतर के कारण, किसके कारण? तापांतर, तापांतर के कारण स्थानांतरित होती है। किसी वस्तु में निहित ऊष्मा उस वस्तु में द्रव्यमान पर निर्भर करती है। यहाँ समझने वाली बात यह है, जैसे हीट यानी कि ऊष्मा क्या है, तो हम बोलेंगे यह एक प्रकार की ऊर्जा होती है जो एक वस्तु से दूसरी वस्तु में तापांतर के कारण क्या होती है, यह एक प्रकार की ऊर्जा होती है जो एक वस्तु से दूसरी वस्तु में तापांतर के कारण क्या होती है, स्थानांतरित होती है। तापांतर के कारण स्थानांतरित होती है, कॉमा उसे क्या कहते हैं, ऊष्मा कहते हैं। ठीक है, यहाँ बोलेंगे किसी वस्तु में निहित ऊष्मा, कोई भी वस्तु है उसमें ऊष्मा क्या होता है, निहित होती है, मतलब पहले से ऑलरेडी कुछ ना कुछ होती है, उस वस्तु में द्रव्यमान पर निर्भर करती है। कोई भी बॉडी जिसमें ऊष्मा निहित होगी तो किस पे डिपेंड करेगा, तो द्रव्यमान पर डिपेंड करेगा। ठीक है, तो द्रव्यमान पे डिपेंड करता है। अब बोलेंगे ऊष्मा का ऐसे मात्रक क्या होता है, जूल होता है। हर बार एग्जाम्स में आता है जो ऊष्मा का ऐसे मात्रक बताइए, तो हम क्या बोलेंगे, ऊष्मा का ऐसा मात्रक जूल होता है। ऊष्मा का ऐसे मात्रक क्या होगा दोस्तों, जूल होता है। उम्मीद करते हैं समझ में आ गया होगा। अब आते हैं कैलोरीज पे। किस पे आते हैं, कैलोरी पे आते हैं। तो आइए कैलोरी को समझते हैं। हम बोलेंगे यहाँ पे एक ग्राम जल का ताप एक डिग्री सेल्सियस बढ़ाने के लिए कितना, एक ग्राम जल का ताप, जैसे यहाँ पे क्या है, एक ग्राम जल है, तो एक ग्राम जल का ताप एक डिग्री सेल्सियस बढ़ाने के लिए, मतलब वन ग्राम जल का ताप बढ़ाने के लिए वन डिग्री सेल्सियस, सॉरी, एक ग्राम जल का ताप बढ़ाने के लिए कितना, एक डिग्री सेल्सियस बढ़ाने के लिए आवश्यक ऊष्मा की मात्रा को क्या कहते हैं, कैलोरी कहते हैं। कहने का मतलब यह हुआ, एक ग्राम जल का अगर ताप हम बढ़ाएंगे तो कितना बढ़ेगा, एक, एक डिग्री सेल्सियस। कितना बढ़ेगा, एक डिग्री सेल्सियस बढ़ेगा, तो उसी को हम क्या कहते हैं, एक, एक कैलोरी कहते हैं। कितना कहते हैं, वन कैलोरी या एक कैलोरी कहते हैं। ठीक है, तो आइए समझ, क्या समझ रहे थे हम लोग, तो हम लोग ये समझे थे कैलोरी, क्या समझे थे, कैलोरी। तो हम बोलेंगे एक ग्राम जल का ताप एक डिग्री सेल्सियस बढ़ाने के लिए आवश्यक ऊष्मा की मात्रा को क्या कहते हैं, कैलोरी कहते हैं। मतलब ये समझे हम, एक ग्राम जल का ताप वन डिग्री सेल्सियस बढ़ाने के लिए आवश्यक ऊष्मा की मात्रा को क्या कहते हैं, कैलोरी कहते हैं। अब आते हैं अंतर्राष्ट्रीय कैलोरी, इसको बोलते हैं इंटरनेशनल कैलोरी। क्या बोलते हैं, इंटरनेशनल कैलोरी। कहेंगे एक ग्राम शुद्ध जल का ताप चौदह डिग्री, चौदह पॉइंट फाइव डिग्री सेल्सियस से पंद्रह पंद्रह पॉइंट फाइव डिग्री सेल्सियस तक बढ़ाने के लिए आवश्यक ऊष्मा की मात्रा को एक कैलोरी कहा जाता है। कितना? एक कैलोरी कहा जाता है। क्या बोले हम लोग? बोले हैं एक ग्राम शुद्ध जल का, कौन सा जल का? एक ग्राम शुद्ध जल का ताप साढ़े चौदह डिग्री सेल्सियस से साढ़े पंद्रह डिग्री सेल्सियस बढ़ाने के लिए आवश्यक ऊष्मा की मात्रा को क्या कहते हैं? एक कैल, एक कैलोरी कहते हैं। क्या कहते हैं? वन कैलोरी कहते हैं। अब आते हैं ब्रिटिश थर्मल यूनिट, इसको बोलते हैं बी टी एच यू। क्या बोलते हैं? बी टी एच यू, मतलब ब्रिटिश थर्मल यूनिट। अब बोलेंगे एक पाउंड जल का ताप बढ़ाने के लिए कितना? वन पाउंड जल का ताप बढ़ाने के लिए एक डिग्री सेल, एक डिग्री फ़ारेनहाइट। क्या बोलेंगे? वन पाउंड जल का ताप बढ़ाने के लिए एक डिग्री फ़ारेनहाइट, ये क्या है? वन पाउंड जल का ताप बढ़ाने के लिए एक डिग्री फ़ारेनहाइट बढ़ाने के लिए आवश्यक ऊष्मा की मात्रा को वन बी टी यू कहते हैं, मतलब ब्रिटिश थर्मल यूनिट कहते हैं। क्या कहते हैं? ब्रिटिश थर्मल यूनिट कहते हैं। मतलब हुआ एक पाउंड जल का ताप, मतलब एक पाउंड जल का जल का ताप एक डिग्री फ़ारेनहाइट बढ़ाने के लिए आवश्यक ऊष्मा की मात्रा को क्या कहा जाता है? वन बी टी यू, मतलब वन ब्रिटिश थर्मल यूनिट कहते हैं। अब बात करते हैं ताप। ताप क्या होता है? यानी कि टेम्परेचर। वह भौतिक कारक है जो एक वस्तु से दूसरी वस्तु में उसमें ऊर्जा की प्रवाह के दिशा निश्चित करता है, उसे ताप कहते हैं। यहाँ बोलेंगे जिस कारण से ऊर्जा स्थानांतरित होती है उसे क्या कहते हैं? ताप कहते हैं। ताप क्या है? तो हम बोलेंगे यह भौतिक कारक है जो एक वस्तु से दूसरी वस्तु में <coughs> क्या बोलेंगे? वो ताप क्या है? तो वह भौतिक कारक है जो एक वस्तु से दूसरी वस्तु में उसमें ऊर्जा के प्रवाह के दिशा निश्चित करता है, उसे क्या कहते हैं? ताप कहते हैं। उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब करें और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। चलिए, thank you.